हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो चलिए और एक वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो बोलने से अच्छा मैं इसको एक सीरीज़ बोलूँगा। टोटल चार वीडियो रहेंगे। ये फर्स्ट पार्ट है। इसमें मैंने एक बैंकरोल को ग्रो किया है और कुछ सेशंस खेले हैं। इसमें टोटल चार पार्ट्स हैं। गेम प्ले टोटल होगा अराउंड दो घंटे के आसपास, चार पार्ट मिला के। और बैंकरोल जो है वो स्टार्टिंग बैंकरोल है फाइव थाउजेंड, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब इस बैंकरोल को कितना पहुँचाया है ये थंबनेल देखकर आप समझ चुके होंगे। किस तरह से पहुँचाया, कैसे खेला, सारी चीज़ें मैं इसमें एक्सप्लेन करूँगा। और उससे ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो बहुत कॉमन क्वेश्चन होते हैं, मगर आ, आपको उनके आंसर जो है हर जगह अलग अलग मिलता है। तो मैं मेरे नॉलेज के अकॉर्डिंग उनके आंसर देने की कोशिश करूँगा और एक सही तरीके से क्या चीज़ें हो सकती है वो सब कुछ मैं समझाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हिट के जो एक्सप्लेनेशन है वो आपको स्क्रीन पे दिख जाएंगे, ठीक है। तो फाइव थाउजेंड से हम स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। फर्स्ट सेशन है ये हमारा। टोटल अराउंड सिक्सटीन सेशन है ये। किस तरह से मैंने फाइव थाउजेंड को टेन लाख में कन्वर्ट किया वो मैं आपको दिखाऊंगा। बैंक रोल वही है, जो सेशन में बैंक रोल छोड़ा है वही बैंक रोल से मैंने कंटिन्यू किया है। सेशन जो है, सेशन का गैप, ठीक है। तो चलिए यही से स्टार्ट करते हैं, इसी सवाल से। एक कॉमन क्वेश्चन रहता है कि एक सेशन में कितना गैप रखना चाहिए, ठीक है। तो ये एक क्वेश्चन रहता है हमेशा। तो गाइज इसका आंसर मैं आपको देना चाहूँगा और बहुत सिंपल है। देखिए आपकी मर्जी है कितना गैप रखना है, ठीक है। उसमें ऐसा कोई एक थंब रूल नहीं है कि इतना ही गैप रखना है, आधे घंटे का रखना है, एक दिन का रखना है या दस घंटे का रखना है। देखिए पूरी तरीके से आपके ऊपर डिपेंड करता है कितना गैप आपको रखना है, ठीक है। शर्त ये है, देखिए सेशन में गैप रखने का मतलब ये होता है दोनों ही सिनेरियो में, प्रॉफिट और लॉस। देखिए प्रॉफिट में हम जब एग्जिट करते हैं वो भी बहुत ज़रूरी है, प्रॉफिट लेने के बाद में भी एग्जिट करना होता है, ठीक है। और लॉस होने के बाद में भी तो और ज़रूरी होता है, एग्जिट करना होता है। और उस गैप के टाइम पे आपका दिमाग में गेम के बारे में कुछ भी नहीं आना चाहिए, ना आगे आपका गेम प्लान होना चाहिए कि किस तरह से आप नेक्स्ट सेशन खेलेंगे, कुछ भी नहीं, टोटल ब्लैंक होना चाहिए। ब्रेक लेने का मतलब ब्रेक होता है, उस गेम में से टोटल खुद को और अपने माइंड को बाहर निकलना होता है, ठीक है। तो ये होता है प्रॉपर गैप। अब गैप कितना रखना चाहिए वो मैंने बता दिया। देखिए यहाँ पे फर्स्ट सेशन ख़त्म हो गया है, सेकेंड सेशन स्टार्ट हुआ है। फर्स्ट सेशन में हमने फाइव थाउजेंड का नाइन थाउजेंड बनाया, दो बेट प्लेस किया था, ठीक है। स्क्रीन पे जो भी एक्सप्लेनेशन है वो यहाँ पर दिखेंगे आपको, ठीक है। साथ साथ में मैं बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको समझाने वाला हूँ, जिससे आपको ये समझ में आएगा कि किस तरह से सेशन अगर कंटिन्यू आप प्ले करना चाहते हैं तो कैसे प्ले करें उसको।
अच्छा, इसमें क्या है ना गाइज, देखिए गैप का तो मैंने क्लियर कर दिया, पूरी तरीके से आपके ऊपर डिपेंड है, चाहे जितना भी रखो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जितना मर्जी आप चाहे एक दिन का गैप रख सकते हो, एक घंटे का रख सकते हो, पाँच मिनट का रख सकते हो। अब मैंने कितना रखा है, ठीक है, ये भी एक सवाल आएगा। तो गाइज देखिए, मैं मुझे एक वीडियो बनाना था, वीडियो सीरीज़ बनानी थी, है ना। तो मैंने कहीं इंस्टेंट मैंने टेबल पे एग्जिट करके इन भी किया है, फाइव मिनट का भी रखा है, हाफ एन आवर का भी रखा है, एक घंटे का भी रखा है और एक दिन का भी रखा है, ठीक है। तो ये जो टोटल गेम प्ले है, टोटल गेम प्ले अराउंड दो घंटे का है। इसमें अगर दिन पकड़ेंगे तो शायद चार दिन टोटल होगा, बीच में एक दो दिन मैंने प्ले नहीं किया था, तो टोटल ये तीन से चार दिन का गेम प्ले है, ठीक है। तीन से चार दिन में ये टारगेट मैंने अचीव किया है। क्या मैंने इसमें कंपाउंडिंग किया है? जैसे आप देख सकते हैं कुछ भी नहीं है कंपाउंडिंग वगैरह, इसमें मैंने कुछ भी नहीं किया है, सिंपल इसको प्ले किया है फ़ोन के हिसाब से। अब ये चीज़ यहाँ पर इम्पोर्टेंट है, मैं क्या बोल रहा हूँ उसको सुनिए। मैंने किसी भी स्ट्रैटेजी को यूज़ करके इस इन सारे गेम प्लेस को नहीं किया है, ठीक है। मैंने सिर्फ और सिर्फ फ़ोन को यूज़ किया है, जो मेरा कंसेप्ट है उसको यूज़ किया है और मैंने इस पूरे गेम प्ले को किया है। अब देखिए अगला सवाल ये रहता है कि बैंक रोल क्या सच में मायने रखता है क्या? तो उसका जवाब आपको इसी जो गेम प्ले है, जो टोटल सारे सेशन आप देख लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि बैंक रोल एक्चुअल में कोई मायने नहीं रखता है। देखिए फाइव थाउजेंड से टेन लाख करना ये कोई छोटी बात नहीं है। अगर आप कंपाउंडिंग भी करेंगे तो आप समझ सकते हैं कि कितने दिनों का और महीने का इसमें टाइम लगेगा, ठीक है। तो बैंक रोल कोई बहुत इंपॉर्टेंट नहीं। यहाँ पे देखिए सेकंड सेशन ख़त्म हुआ है, थर्ड सेशन है, ठीक है। थर्ड सेशन अब यहाँ पे इलेवन से स्टार्ट हो रहा है। पिछला सेशन हमने इलेवन किया, नाइन से इलेवन, टू थाउजेंड का प्रॉफिट था। तो आप देख सकते हैं फर्स्ट सेशन में फोर थाउजेंड का लिया, सेकंड सेशन में टू थाउजेंड का लिया। तो कोई फिक्स हिसाब नहीं है, ठीक है। मेरी मर्जी पे है, मुझे जहाँ लगा कि अब बाहर निकलना चाहिए मैं बाहर निकला, जहाँ मुझे लगा खेलना चाहिए मैं वहाँ पर खेला, ठीक है। तो इसी तरह से सेशन होने चाहिए। हम टारगेट में हम हमको बनना नहीं है, उसके बारे में भी आ, आगे मैं बताऊंगा क्या टारगेट कितना रखना चाहिए और वो सारी चीज़ें। तो और एक रीज़न ये था गाइज इस आ, पूरे सीरीज़ को करने का, इस गेम प्ले को करने का। देखिए क्या होता है ना, कुछ लोग होते हैं कि जिनको आ, बोल सकते हैं कि आप कुछ भी कर लो तो उनको वो पसंद नहीं आता है, ठीक है। तो एक तरह की जलन होती है मन में, है ना, ये बंदा क्यों कर पा रहा है, मैं क्यों नहीं कर पा रहा, तो ये सब चीज़ें रहती है उनके मन में। तो किसी का ऐसा कहना था कि कंटिन्यू एक बैंक रोल को कंटिन्यू खेल के दिखाओ, एक सिंगल सेशन तो कोई भी कर सकता है ये वो, हालांकि वो भी आसान नहीं है, सिंगल सेशन कोई भी कर सकता तो वो तो हो ही जाता। तो वो दूसरा रीज़न था इस सेशन को मुझे करने का। मैंने एक दो नहीं पूरे सिक्सटीन सेशन इसमें प्ले किए हैं, ठीक है। सिंगल बैंक रोल को मैंने सोलह सेशन खेलकर ग्रो किया है। तो इसमें अब टोटली उनके जो आ, बात था उसका जवाब मैंने दे दिया है यहाँ पे, और वो भी गेम प्ले बोल के जवाब देना मुझे पसंद नहीं है। मैंने गेम प्ले पर सवाल उठाया था तो गेम प्ले करके ही मैंने उसका जवाब दिया है। तो गाइज़ यहाँ पे अब बात करते हैं टारगेट की, ठीक है। तो टारगेट कितना होना चाहिए, कितना रखना चाहिए, बैंक रोल के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए, वो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर अब समझाऊंगा। अब यहाँ पे देखिए सेशन ख़त्म हो गया है, ये है सेशन फोर, ठीक है। तो अब टारगेट की बात करते हैं। अब जैसे आपने यहाँ पर देखा होगा कि मैंने कोई ऐसा फिक्स टारगेट रखा नहीं था, मैं बस प्ले कर रहा हूँ जहाँ पे मुझे थोड़ा बहुत प्रॉफिट लग रहा है, जहाँ जितना खेलना चाहिए मैं वहाँ पर मेरे अकॉर्डिंग सिनेरियो क्या है उस टाइम पे उसके अकॉर्डिंग मैं वहाँ पर प्ले कर रहा हूँ, और मैंने ऐसे कोई स्पेसिफिक टारगेट रखा हुआ नहीं है। अब क्या रखना चाहिए टारगेट? देखिए एक तरह से हाँ बिल्कुल रखना चाहिए और एक तरह से नहीं। तो हाँ और नहीं दोनों ही इसके आंसर है। अब आप बोलोगे ये क्या चीज़ है भाई, हाँ भी बोल रहे हो नहीं भी बोल रहे हो, तो मैं आपको समझाता हूँ। देखिए हाँ इसलिए क्योंकि जब आप टारगेट रखते हो तो जिनकी ये हैबिट होती है कि उनको पता नहीं होता है कि कहाँ रुकना है, मुझे कितना अचीव करना है। तो जो लोग ऐसे है कि जिनको कुछ अचीव करना है, मतलब जिनको बैंक रोल एक सस्टेन करना है या ग्रो करना है, कि मुझे मान लो मेरा जो नीड है वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ का नीड है, ठीक है, इसमें से जो साइड बाय साइड निकल जाए ऐसा मैं सोच रहा हूँ, तो मैं मेरा वो फाइव हंड्रेड मेरा टारगेट हो गया, ठीक है। जो आपकी नीड है वो आपका टारगेट होना चाहिए, ये एक सिंपल लॉजिक है। अब इसलिए टारगेट रखना चाहिए ताकि टारगेट आपको मजबूर करता है कि अब आप यहाँ पर रुक जाओ, ठीक है, आपकी नीड कंप्लीट हो चुकी है, यहाँ पर आप रुक जाओ, आपका रुकने का टाइम है, तो इसलिए टारगेट रखना चाहिए। अब दूसरा, नहीं रखना चाहिए। अब नहीं रखना चाहिए इस बात पे मैं जोर देता हूँ, क्यों मालूम है? देखो जो प्लेयर होता है ना उसके लिए टारगेट जैसी कोई चीज़ नहीं होती है। ये एक्चुअल फैक्ट मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि गैम्बलिंग में आप क्या ही टारगेट लेके चलोगे, कैसे लेके चलोगे, वो कोई आप कहीं ड्राइव थोड़ी ना कर रहे हो, या आप आपको कोई रनिंग थोड़ी ना करनी कि आपको वो फिनिश लाइन ये करना है, वो आपका टारगेट है, तब तक वो आपको भागना ही है, ये, ये सब चीज़ें। गैम्बलिंग में कोई भी चीज़ें है ना फिक्स नहीं होती। आप रख लो एक करोड़ का टारगेट, क्या वो मिलेगा? नहीं मिलेगा, है ना। तो टारगेट रखने से वो अचीव हो जाएगा ये बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं होगा। तो इससे अच्छा मेरा मानना ये है कि आप क्या करिए, टारगेट मत रखिए मगर एक माइंडसेट बनाइए।
माइंडसेट क्या बनाइए कि मेरा बैंकरोल है टेन थाउजेंड का, मैं टेन थाउजेंड से स्टार्ट कर रहा हूँ, तो टेन थाउजेंड से मुझे कितना अमाउंट है कि जो मुझे सही लगता है। अब कुछ लोग बोलेंगे भाई मुझे तो बीस तीस हज़ार ही चाहिए, तो ऐसे लोगों के लिए नहीं सुना रहा हूँ मैं, क्योंकि भाई उनका गणित अलग है। वो लोग क्या है कि बीस तीस हज़ार के चक्कर में वो दस हज़ार गवा देते हैं। तो जो सस्टेन बैंक रोल जो है वो बचा के रखना चाहते हैं और उसमें से थोड़ा बहुत कुछ निकालना चाहते हैं, तो उनके लिए मैं बता रहा हूँ कि टेन परसेंट या फाइव परसेंट ये एक माइंडसेट बना के चलिए। अब ये कोई फिक्स नहीं होता है। फिक्स मतलब क्या है ना, टारगेट को फिक्स नहीं करना है। फिक्स नहीं करना है मतलब जैसे टेन थाउजेंड का टेन परसेंट हमने टारगेट रख लिया, ठीक है। अब सेशन स्टार्ट किया, सेशन अच्छा जा रहा है और वन थाउजेंड जो टेन परसेंट होता है टेन टेन थाउजेंड का वो वन थाउजेंड होगा, तो वन थाउजेंड होने वाला है। कितना हो गया, नाइन हंड्रेड हो गया, बचा कितना, हंड्रेड बचा है। तो ये जो सिनेरियो होता है ना, ये सबसे डेंजरस सिनेरियो होता है। अब इस जो मैं चीज़ बताऊंगा ना, आप इसको रिलेट करेंगे अपने गेम प्ले के साथ में। कैसे मालूम है, थाउजेंड का टारगेट रखा है और नाइन हंड्रेड या नाइन फिफ्टी हो चुका है। अब क्या होता है ना, ऐसे सीन में हम बाहर नहीं निकल पाते हैं। क्यों बाहर नहीं निकल पाते मालूम है? क्योंकि राउंड फिगर नहीं हो रहा है ना भाई। मेरा टारगेट हज़ार का है, नौ सौ पचास लेके नौ सौ लेके मैं क्यों बाहर निकलूँ, और सौ की तो बात है और हंड्रेड तो करना है। और गाइस वही हंड्रेड है ना, आपका पूरा नाइन हंड्रेड का प्रॉफिट भी खा जाएगा और बैंक रोल भी एग्जॉस्ट करेगा। और ये बहुत बार बहुत लोगों के साथ में यही चीज़ होती है, टारगेट के पास तक पहुंचते हैं मगर उस टारगेट को टच करने के चक्कर में आप क्या करते हैं कि पूरा प्रॉफिट वहाँ पे लॉस कर देते हैं। और ये चीज़ यहाँ पर भी आपको देखने के लिए मिलेगी, मेरे सेशंस में आपको देखने के लिए मिलेगी। इवन जहाँ फाइनल सेशन था, टारगेट कंप्लीट होने में आप यकीन नहीं मानेंगे शायद हंड्रेड या टू हंड्रेड ही बचा था टेन लाख के लिए, और वहाँ पे उस टू हंड्रेड के चक्कर में भी जो वेजर है मतलब बैंक रोल है वो आ, मेरे हिसाब से पंद्रह बीस हज़ार के आसपास नीचे आ गया था। तो ये चीज़ मुझे आपको समझाना है। मैंने उसको अचीव किया मगर वहाँ पे मैंने प्ले इसलिए किया, मैं छोड़ सकता था, मैंने प्ले इसलिए किया क्योंकि वो सिनेरियो मुझे आपको दिखाना था कि क्या हो सकता है। इवन सौ रुपये के लिए भी आपका कितना बड़ा नुकसान हो सकता है। इसलिए टारगेट ज़रूर रखिए, मगर टारगेट ऐसा मत रखिए कि नहीं फिक्स वहाँ पे टच करना ही है। कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा बहुत कम ले लीजिए उससे, है ना, चलता है वो, तो वहाँ पर आपके लॉस होने के चांसेस कम होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अब बैंकरोल किस तरह से अपना ग्रो हो रहा है, ठीक है। अभी जो बैंकरोल है वो thirty one thousand five hundred है। अब यहाँ पे हमने फाइव थाउजेंड से स्टार्ट किया था, फाइव थाउजेंड से स्टार्ट किया था। धीरे धीरे आपने ये नोटिस किया होगा कि मैं जो बेट साइज़ है, बेट साइज़ किसको बोलते हैं, जो अमाउंट आप किसी भी पोजीशन पे रखते हैं। अब ये सेशन फाइव स्टार्ट हो गया यहाँ पे, इस पार्ट में छः सेशन है टोटल।
तो उसमें से ये पांचवा सेशन है। तो जैसे जैसे आप देख रहे हैं कि बैंकरोल अपना इंक्रीज हो रहा है तो मैं बेट साइज़ भी बढ़ा रहा हूँ। बेट साइज़ मतलब किसी भी पोजीशन पे जो आप वेजर करते हैं, जो अमाउंट रखते हैं उसको बेट साइज़ बोलते हैं। वो स्ट्रेट अप में आउटसाइड में अलग अलग हो सकती है। तो वो जो अमाउंट है फाइव थाउजेंड में जब हमने किया था तो हम वो कम रख रहे थे। हाँ, हालांकि मैंने एक बार ऑल इन किया है फर्स्ट सेशन में, मगर मैंने वो क्यों किया था, वो फिक्स कोई चीज़ थी जो मैंने स्क्रीन पे दिखाया भी होगा आपको, उस पैटर्न के लिए मैंने किया, तो वहाँ पर मैं श्योर था इसलिए मैंने किया, ठीक है। मगर जनरली जो बेट साइज़ है वो मैं कम रख रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि बैंकरोल अब ग्रो हो रहा है, ठीक है, हुआ नहीं है, धीरे धीरे ग्रो हो रहा है। और जैसे जैसे बैंकरोल ग्रो होगा वैसे वैसे ऑब्वियस है अपना जो बेट साइज़ है वो बढ़ेगा, है ना। इसी तरह से हम टारगेट अचीव कर सकते हैं। अगर मान लीजिए हम फाइव थाउजेंड से स्टार्ट किया और दस दस बीस बीस रुपए की बेट प्लेस कर रहे हैं, ठीक है, और जाना हमको वन लाख तक है, मान लीजिए एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो कुछ सेशन तो ठीक है, है ना, फाइव थाउजेंड स्टार्ट किया, टेन थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड हो गया। अब उसके बाद भी आप अगर दस दस बीस बीस रुपए करेंगे तो वो इतना जल्दी पॉसिबल नहीं होगा वहाँ तक पहुँचना, है ना। तो वहाँ पर आपको थोड़ा जो आपका वेजर है उसको बढ़ाना ही पड़ेगा अगर आपको टारगेट अचीव करना है तो। तो अब इससे आपको एक चीज़ क्लिक हो रही होगी कि मैं कंपाउंडिंग की तो बात नहीं कर रहा हूँ। तो आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, कंपाउंडिंग। क्या कंपाउंडिंग सही है? बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि आपका क्या राय है इसमें कंपाउंडिंग को लेके, कंपाउंडिंग गैम्बलिंग में सही है या नहीं है, ये सारी चीज़ें। तो गाइज इस पे मैं थोड़ा बात करूँगा, इस पार्ट में भी कुछ बात करूँगा, नेक्स्ट पार्ट में भी बात करूँगा। देखिए कंपाउंडिंग जो है, कंपाउंडिंग बहुत अच्छी चीज़ है, कंपाउंडिंग कोई बुरी चीज़ नहीं है, मगर कंपाउंडिंग जो है ना वो गैम्बलिंग के लिए नहीं है। कंपाउंडिंग आप गैम्बलिंग में यूज़ नहीं कर सकते। अब आप बोलोगे बहुत लोगों ने किया है, किया होगा, आपके अंदर उतना पेशेंस है, आपके अंदर उतना सब्र है कि आप कंपाउंडिंग को कंप्लीट कर सके? नहीं है ना। अगर उतना होता तो आप सेशन ही क्यों लूज़ कर रहे होते, नहीं लूज़ कर रहे होते ना, कहीं ना कहीं आपने स्टॉप लॉस रखा होता। तो यही बात है, कंपाउंडिंग के लिए चाहिए होता है बहुत बहुत ज़्यादा पेशेंस, तब तो जाके आप कंपाउंडिंग करके सक्सेसफुल अपना बैंकरोल ग्रो कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा पॉज लेते हैं। अब ये छठा सेशन है, इस सेशन के बारे में मैं थोड़ा बात करूंगा। कंपाउंडिंग का नेक्स्ट पार्ट में आपको और मैं समझाऊंगा। अब देखिए ये सेशन है, ये सेशन क्या हुआ है, मेरा सोलह सेशन में से ये सेशन एक लॉस हुआ है। अब बैंकरोल आप देखिए फाइव थाउजेंड से हमने स्टार्ट किया था, पाँच सेशन तक हमने seventy seven thousand five hundred बनाया, ठीक है। अब यहाँ पर हम स्टार्ट कर रहे हैं। अब आप देखिए सीन क्या हुआ, कभी कभी ऐसा होता है ना, देखो ब्रेक लेना क्यों ज़रूरी होता है ना, एक्चुअल आपको वो समझ में आएगा। अब मैंने जैसे कि मुझे वीडियो बनाना है तो मैंने पाँच दस पाँच दस मिनट के ब्रेक लिया और फाइव थाउजेंड से सेवेंटी सेवन थाउजेंड करने में भी दिमाग एग्जॉस्ट हो ही जाता है, ठीक है, इस बात को तो आप मानते होंगे। तो ऐसे सीन में क्या होता है कि सेशन फेल जाने के चांसेस बहुत होते हैं, क्योंकि आपका माइंड फ्रेश नहीं होता है, चाहे वो कोई भी हो, सेशन फेल जा सकता है, है ना। तो यहाँ पे वही चीज़ हुई। ये मेरी फर्स्ट बेट थी, फर्स्ट बेट मैंने क्यों प्लेस किया था आपको स्क्रीन पे मैंने वो दिखा दिया। तो फर्स्ट बेट मैंने प्लेस किया, यहाँ पे क्या हुआ देखते हैं अब क्या रिजल्ट आता है इस बेट का। तो गाइज सेशन जो फेल होते हैं, है ना, सेशन बहुत लोगों के फेल होते हैं, उस टाइम पे वो संभाल नहीं पाते, सब कुछ एग्जॉस्ट कर देते हैं, अपना बैंकरोल ख़त्म कर देते हैं। तो दिक्कत क्या होती है ना, मैं आपको उसके बारे में समझाता हूँ। अब यहाँ पर देखिए, जैसे फेल हुई बेट, है ना, कवरेज अच्छा रखा था, सीक्वेंस आ गई, वो नंबर हमने कवर नहीं किया था, फेल हो गई बेट, फर्स्ट बेट फेल हो गई, कोई बात नहीं, सेवेंटी वन है, हम बहुत सारा प्रॉफिट में है ना, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब मैंने यहाँ पर क्या किया, क्या किया, दूसरी बेट प्लेस किया। अब कायदे से क्या होता है ना, एक चीज़ मैं आपको समझाना चाहता हूँ गाइस। देखिए कायदे से दो बेट अगर आपकी फेल होती है ना, कभी भी बैक टू बैक अगर दो बेट फेल हो गई ना, तो आप सेशन छोड़ दो, चाहे आप आउटसाइड खेल रहे हो इनसाइड खेल रहे हो, कोई दिक्कत नहीं, सेशन आप वहीं पे छोड़ दो, ब्रेक लो, चाहे वो ब्रेक पाँच मिनट का ले लो या पाँच दिन का ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, मगर सेशन आप वहाँ पर ब्रेक ले लो, ये बहुत ज़रूरी है। दो दो स्पिन का रूल बनाओ अपने लिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या हुआ, दूसरी बेट हमारी फिर से फेल हो गई, बैंकरोल कितने, अब यहाँ पर हम इलेवन थाउजेंड के लॉस में आ गए, सेवेंटी सेवन पे थे, सिक्सटी सिक्स हो गया। अब यहाँ पे भी मुझे रुकना चाहिए, ठीक है, मैं यहाँ पर नहीं रुका, मैंने क्या किया और एक बेट चली। अब ये थोड़ा ज़्यादा हो गया, नहीं करना चाहिए, मैं आपको वही चीज़ समझा रहा हूँ। देखिए मैं फाइव से इतना पहुँचा तो थोड़ा स्ट्रेस था, मैंने ज़्यादा ब्रेक लिया नहीं था, ठीक है, सबसे पहले तो वो चीज़। अब दूसरा क्या होता है ना, अब देखो यहाँ पर तीसरी बेट जो लगाई है ना मैंने, ये तीसरी बेट भी यहाँ पर फेल होगी। तीसरी बेट फेल होने के बाद में क्या करना चाहिए वो मैं आपको दिखाता हूँ। अब देखिए मैंने आपको समझा दिया, सेशन आप खेल रहे हो, ऐसे कंटिन्यूटी वाला सेशन खेल रहे हो कि कोई आप बैंकरोल ग्रो कर रहे हो, एक कंपाउंडिंग खेल रहे हो, जो भी आपकी मर्जी हो। अब यहाँ पे देखिए हमारा बेट लूज हो गया, तीन bet back to back lose हुए, ठीक है। बैंकरोल आप देखिए सिक्सटी वन, मतलब नियर अबाउट सिक्सटीन थाउजेंड का यहाँ पे लॉस हुआ, हो गया लॉस, कोई बात नहीं। अब मैंने यहाँ पे सेशन छोड़ दिया, यहाँ पर मैंने सेशन छोड़ा है, क्यों, दो स्पिन में छोड़ना चाहिए था, फिर भी मैंने एक स्पिन ज़्यादा हो गई, फिर मैंने सेशन ड्रॉप कर दिया। अब एक चीज़ मैं आपको समझाता हूँ गाइस, देखो क्या रहता है ना, सेशन हमारा ख़राब जाता है ना, तो हम क्या करते हैं ना, उस सेशन में ही सब कुछ कवर करने का ट्राई करते हैं। नहीं भाई मुझे इसी सेशन में सब कुछ चाहिए, मेरा जितना लॉस है ना, कैसे लॉस हो गया, पांच सेशन तो मैं खेल खेल के अभी तक जीत जीतते हुए आया हूँ और इस सेशन में मुझे लॉस हो ही कैसे सकता है। तो आप क्या करते हैं ना, आपकी जो हार है ना उसको एक्सेप्ट नहीं करते, है ना, और दिक्कत वही है। अब यहाँ पे डैमेज बहुत ज़्यादा हो सकता था, आप समझ सकते हैं, फाइव थाउजेंड से सेवेंटी सेवन बैंकरोल हो गया। अब इंसान क्या सोचेगा कि मैंने फाइव थाउजेंड से अभी भी बहुत प्रॉफिट में हूँ, कोई बात नहीं, चलो और एक दो बैट और एक बैट और एक बैट खेलते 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 मन में स्टॉप लॉस रखेंगे, मगर उसको कभी रियलिटी में नहीं होने देंगे। मन में तो हम रखते हैं स्टॉप लॉस, जैसे मैं इतने पे रुक जाऊंगा, हाँ फोर्टी हो गया ना मैं रुक जाऊंगा, फिर फोर्टी हो गया तो चलो एक बैट, मतलब मन में रखते हैं, उसको कभी उसको रियलिटी में होने नहीं देते हैं। ये दिक्कत है हमारे साथ में। तो यहाँ पर देखिए ये सेशन फेल हुआ तो मैंने वहाँ पे सेशन छोड़ दिया है, ठीक है। अब ये छठा सेशन था, अब नेक्स्ट पार्ट में आपको मैं सातवां सेशन से स्टार्ट करेंगे हम। वीडियो काफ़ी लंबा था, ये दो घंटे का हो रहा था, इसलिए मैंने चार पार्ट में इसको ये किया। सेवेंथ जो सेशन है इसके बाद सेम कंटिन्यू वो आपको सेकेंड पार्ट में दिखेगा, ठीक है। वो वीडियो भी मैं जल्दी डाल दूंगा। तो वहाँ पर मैंने फिर इसको कवर अप किया, है ना। ये सेशन लॉस हो गया, मैंने छोड़ दिया, कोई बात नहीं। अगर मैं खेलता रहता ना तो ऐसा होता कि वो जो पूरा बैंकरोल ख़त्म हो जाता, और यही सिनेरियो होता है, लोग यही गलती करते हैं। और बहुत सारे क्वेश्चन मुझे वही आते हैं ना कि सेशन जब लॉस होता है उसको कैसे संभाले, कैसे संभाले, ये ना बहुत इमेच्योर मतलब क्वेश्चन है। कैसे संभाले यार, आपके हाथ में संभालो, बाहर निकलो वहां से। गेम ने पकड़ के रखा है क्या तुमको, रस्सी से बांध के रखा है क्या? नहीं ना, बाहर निकलो। क्या करना है, एग्जिट का बटन दबाना है, है ना, क्लोज करना है विंडो, और क्या करना है तुमको। कोई तुम्हारे गले पे छुरी रख के बोल रहा है नहीं भाई तू हटेगा नहीं यहाँ से, खेल खेल, नहीं है ना ऐसा। तो गाइज ये चीज़ है आपके, देखो जितने भी सवाल मुझे आते हैं ना उसमें से ये मतलब अबव फिफ्टी परसेंट सवाल ऐसे बचकाना होते हैं ना कि जिनका जवाब ऑलरेडी आपके पास में होता है, उसका कारण भी आप ही होते हो, मगर फिर भी वो डाउट होता है आपके मन में। अब सेशन को लेके जैसे मैंने बोला कैसे संभाले, एक अर्थ उनका ये भी हो सकता है कि हम इसको कैसे वापस प्रॉफिट में बनाएं। अरे भाई उसके लिए सबसे पहले तो उस सेशन से तो बाहर निकलो, प्रॉफिट का बाद में सोचेंगे। तुम जो अभी खाई में गिरने वाले हो ना उससे तो संभलो पहले, स्टेबल हो जाओ, सेशन से बाहर निकलो, प्रॉफिट होता रहेगा, सेशन कवर होता रहेगा और भी टाइम में। ज़रूरी है कि यही सेशन है, ट्वेंटी फोर सेवन गेम चल रहे हैं ना। तो ये बात है गाइस, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी बातें करेंगे, और तीन पार्ट आना बाकी है। सेकेंड पार्ट में अब सेवन सेशन से स्टार्ट होगा। अब देखिए ये पूरी जर्नी किस तरह से रही, मैंने कितने से कितना बनाया देखिए वो इम्पोर्टेंट नहीं, मैं आपको क्या समझाने वाला हूँ ना सारी पार्ट्स में वो बहुत ज़रूरी है। और नियर अबाउट आपके सारे सवालों का जवाब इन चार पार्ट में मिल जाएगा। तो गाइज बने रहिए, और होपफुली वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर करिए, चैनल सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।